जय सिया राम। ramcharitmanas में अयोध्या कांड का दोहा नंबर सतासी और उसका चौपाई मैंने पिछले वीडियो में डाली हूँ। ये अठासी नंबर का दोहा है। जब प्रभु श्री राम जी निषाद राज से कह रहे हैं कि मुझे मुनियों का ही वेश धारण करके वन में ही रहना है, गांव में नहीं रहना है। वर्ष चारि दस बासु बना मुनि व्रत बेसु आहारु, ग्राम बसु नहीं उचित सुनी गुहई भय दुख भारू। उनके आज्ञा अनुसार मुझे चौदह वर्ष तक मुनियों का व्रत और वेश धारण कर और मुनियों के योग्य आहार करते हुए वन में ही बसना है, गांव के भीतर निवास करना उचित नहीं है। यह सुनकर गुह को बड़ा दुख हुआ। और ये चौपाई है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउषो दशरथ अजिर बिहारी। राम लखन सिय रूप निहारी, कहीं सप्रेम ग्राम नर नारी। कहीं सप्रेम ग्राम नर नारी। ते पितु मातु कहूँ सखी कैसे, जिन्ह पठे बन बालक ऐसे। जिन्ह पठे बन बालक ऐसे। श्री राम जी, लक्ष्मण जी और सीता जी के रूप को देखकर गांव के स्त्री पुरुष प्रेम के साथ चर्चा करते हैं। कोई कहती है, हे सखी कहो तो वे माता पिता कैसे हैं जिन्होंने ऐसे सुंदर सुकुमार बालकों को वन में भेज दिया है। एक कहीं भल भूपति कीन्हा, लोयन लाहू हमहि विधि दीन्हा। लोयन लाहू हमहि विधि दीन्हा। तब निषाद पति उर अनुमाना, तरु सिंसुपा मनोहर जाना। तरु सिंसुपा मनोहर जाना। कोई ये कहते हैं राजा ने अच्छा ही किया, इसी बहाने हमें भी ब्रह्मा ने नेत्रों का लाभ दिया। तब निषाद राज ने हृदय में अनुमान किया तो अशोक के पेड़ को उनके ठहरने के लिए मनोहर समझा। बोलिए सिया रामचंद्र की जय।